हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको handbag बनाना बताऊंगी। तो पीस को मैंने रेडी कर लिया है और बीच में मैंने इसमें फॉर्म सीट का यूज़ किया है। तो ये देखो, मैंने फॉर्म सीट पीछे मैंने साड़ी का यूज़ किया है। दो कलर में मैं handbag बना रही हूँ। अगर आपका कपड़ा कम है तो आप इस तरीके से दो कलर में handbag बना सकते हो। तो इनकी आपको मैं लंबाई और चौड़ाई बता दूंगी पहले। इसकी चौड़ाई है नौ इंची की, लंबाई है इसकी उन्नीस इंची की। अब साइड वाले पीस की भी हम आपको बता देंगे। साढ़े चार इंची की चौड़ाई है इसकी और लंबाई है इसकी उन्नीस इंची की। तो ये पीस हमारे जो रेड वाले हैं वो दोनों बराबर के हैं, तो इनको तो हम साइड से रख देंगे। इस वाले पीस में हम निशान लगाएंगे। अब तो ऊपर की साइड से मैं दो इंची पे निशान लगाऊंगी। इस निशान को बिल्कुल सीधा लगाऊंगी। तो ये देखो निशान मैंने लगा लिया है। अब इसकी मैं cutting कर दूंगी। जो मैंने पीस cutting किया है इस पीस को उठा के इसके ऊपर रख दूंगी। सेम बराबर ही हमें पीस cutting करना है। तो ये देखो दोनों पीस मैंने cutting कर लिए हैं दोनों साइड से। इसमें हमने पॉकेट डालनी है। पहले हम चेन अटैच करेंगे। तो चेन मैंने इसी के बराबर की ले ली है। हमें अब सिलाई लगानी है चेन के ऊपर से। तो सिलाई लगा दी है मैंने। अब हमें इस पर टॉप सिलाई लगानी है। टॉप सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब जो पट्टी हमने cutting की थी इसको अटैच करना है हमको। और इस पर भी हमें टॉप सिलाई लगा लेनी है। इसमें हमने चेन अटैच कर ली है। अब इसमें लॉक डाल लेंगे और जैसे मैंने ये वाली पीस अटैच किया था सेम तरीके से हमें दूसरी साइड भी अटैच करनी है चेन लगा के। तो ये देखो दोनों साइड पे हमने अटैच कर ली है चेन को और लॉक भी मैंने डाल लिया है। हमें कपड़ा लेना है पॉकेट बनाने के लिए। तो मैंने इसमें देखो इस तरीके से कपड़ा अटैच करना है और किनारे किनारे से सिलाई लगा देनी है। और जो एक्स्ट्रा था मैंने उसकी अब cutting कर दी है। सिलाई हमारी लग चुकी है इसमें। अब जो साइड वाले पीस थे उनको अटैच करेंगे इसमें। तो देखो अटैच इस तरीके से करने हैं। इसके ऊपर से मैंने रखा है उल्टा पीस को और सिलाई लगानी है।
तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसके ऊपर से हमें एक टॉप सिलाई लगानी है। तो आप उल्टी साइड से भी लगा सकते हो सिलाई। तो मैं आपको दिखा रही हूँ लगा के उल्टी साइड से ही कि अच्छे से दब जाएगी हमारी ये किनारी। और दूसरे पीस को भी मैं इसी तरीके से अटैच कर लूँगी। तो ये देखो मैंने अटैच कर ली है दोनों साइड से। अब इसको हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। तो नीचे की साइड पर हम निशान लगाएंगे। तो मैं डेढ़ इंची पे निशान लगा रही हूँ मैं। डेढ़ बाई डेढ़ का एक बॉक्स बना लेंगे हम। तो ये देखो निशान मैंने लगा लिया है। ऐसा ही निशान एक और हम दूसरी साइड भी लगाएंगे। डेढ़ बाई डेढ़ पे ही बॉक्स बनाएंगे एक और। तो देखो दोनों साइड पे मैंने निशान लगा लिया है। अब इनकी मैं cutting करूँगी। cutting मैंने कर ली है। अब हमें cutting करके यहाँ पे निशान लगाना है। ये देखो निशान मैंने लगा लिया है। सेम निशान ऊपर की साइड भी लगाना है एक और। ये देखो निशान मैंने लगा लिया है। ये हमें पॉकेट बंद करने के लिए दोनों के अलग अलग पॉकेट हो जाएं, इसलिए हमें सिलाई लगानी है बीच में। अब ये दो पॉकेट के हमारे दोनों सेंटर अलग अलग हो चुके हैं। अब ये फिर से मुझे फोल्ड करना है और ऊपर की साइड पे हम निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं निशान लगा रही हूँ एक इंची पे। अब एक इंची पे निशान लगा के तिरछा कर दूंगी। तो ये देखो निशान मैंने लगा लिया है। दोनों निशानों को हम सेम तरीके से ही लगाएंगे एक इंची पे ही। अब जैसे मैंने निशान लगाए हैं वैसे ही मैं इसकी अब cutting कर दूंगी। cutting मैंने कर ली है। यहाँ पे हम तनी अटैच करने के लिए पहले हम निशान लगा लेंगे। चार इंची पे निशान लगा रही हूँ मैं। तो दोनों साइड से हम चार इंची पे ही निशान लगा लेंगे। तो देखो तनी मैंने रेडी कर ली थी। इसमें भी मैंने फॉर्म सीट का यूज़ किया है। एक इंची की चौड़ाई है, इक्कीस इंची की लंबाई है। तो ये देखो अटैच कैसे करनी है, इस तरीके से जहाँ से हमने चार इंची का निशान लगाया था वहाँ से हमने रख के और इस पर सिलाई लगानी है। तो ये देखो दूसरी साइड भी हमें ऐसे ही अटैच करनी है तनी। तो देखो पीस पे मैंने तनी अटैच कर ली है। अब यहाँ पे हमें चेन अटैच करनी है। तो चेन मैंने इसी के बराबर की ले ली है।
तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है, अब इस पर टॉप सिलाई लगाऊँगी। तो देखो सिलाई भी मैंने टॉप सिलाई लगा ली है। अब चैन के दो पीस कर लूँगी मैं। तो ये पीस मैंने कर लिए हैं, दूसरी साइड भी ऐसे ही अटैच कर दूँगी जो मैंने पहले अटैच किए थी। ये मैंने अटैच कर ली है, टॉप सिलाई लगा ली है। अब इसमें हम लॉक डालेंगे। लॉक भी मैंने डाल लिया है। अब handbag को मैं उल्टा करूँगी। तो देखो उल्टा मैंने कर लिया है handbag को, यहाँ से हमें सिलाई लगानी है। ये चैन वाले हिस्से को अच्छे से मिलाना है और मिला के हमें सिलाई लगा देनी है। सिलाई मैंने लगा दी है दोनों साइड पे। अब जो हमने बॉक्सों की cutting की थी, इनको भी हम सिलेंगे अब। तो ये देखो इस तरीके से सिलने हैं। ये सिलाई मैं लगा रही हूँ। सिलाई मैंने लगा ली है। दूसरी साइड भी हमें ऐसे ही सिलाई लगानी है। दोनों साइड पे हमने सिलाई लगा ली है। अब मैं आपको ये handbag सीधा करके दिखाऊंगी। तो ये देखो हमारा handbag रेडी हो चुका है दो कलर का और बहुत जल्दी बन के रेडी भी हो गया है। आप इस तरीके से बना के देखना और देखो पॉकेट भी हमारी बहुत अच्छी बनी है। तो ये देखो कितना अच्छा handbag हमारा रेडी हुआ है। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आप बताना कमेंट में आपको कैसा लगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.